मैं आपको पहले टेस्टिंग करके दिखाऊंगा और बहुत सारी बातें बताऊंगा जो कि आपका remote खराब हो जाता है, आप ठीक कर सकते हो। ये देखिए, यहाँ पे लाइट नहीं इंडिकेट कर रही है तो ये remote खराब है। मेरे पास सभी remote खराब है, मैं उनमें से ठीक भी करके दिखाऊंगा और आपको नई ट्रिक भी समझाऊंगा। सबसे पहले हम इस remote को ओपन कर लेंगे इस तरह से स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से। ये देखिए, इस तरीके से खोलना है, आराम से ध्यान से खोलना, क्योंकि पेचकस लगने के बाद बोर्ड भी खराब हो जाता है। जो हमारा remote है वो इस वजह से खराब होता है, आप उस पर गीले हाथ या फिर पानी वगैरह चला जाता है, या फिर इस तरीके से इसके अंदर ये देखिए, ये बल्ब है और यहाँ पे इसका प्रिंट हटा हुआ है, क्योंकि काफ़ी बार छोटे बच्चे remote को खोल देते हैं तो यहाँ से बल्ब टूट जाता है। तो ये बल्ब खराब इतनी जल्दी नहीं होता है फ्रेंड्स, ये मैं आपसे वादा करता हूँ। यहाँ से प्रिंट उखड़ जाता है। तो आपने क्या करना है, आप कोई पेचकस या फिर चाकू कुछ भी लेके यहाँ पे जो प्रिंट है उसको हटा लेना है इस तरीके से। कॉपर वाली प्लेट आपको दिखाई देगी, वहां पे सोल्डरिंग आसानी से हो जाती है। ये वाला पॉइंट हमारा ठीक है और ये वाला खराब है। मैं इस तरीके से समझा रहा हूँ आपको, मल्टीमीटर की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। और चार पांच बातें और आपको समझाऊंगा। ये देखिए, सोल्डरिंग आयरन है, इस तरीके से पहले जहां से मैंने इसको प्रिंट किया है वहां पे, और उसके बाद ये आईसी पे कार्बन जमा हो क्योंकि इसके अंदर पानी गया था। ये देखिए, इस तरीके से हम ब्रश से साफ कर लेंगे। आप टूथ ब्रश का यूज कर सकते हो या किसी कपड़े का, वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा वीडियो में। ये हमारा बिल्कुल ठीक हो चुका है। अब काफ़ी बार स्प्रिंग का वायर हट जाता है तो सोल्डरिंग कर सकते हो, वो तो बिल्कुल आसान है, पर ये जो तरीका है काफ़ी डिफिकल्ट था जो मैंने आपको आसान तरीके से बताया है। अब इसको मैं फिट कर लेता हूँ। मैं ऐसे काफ़ी remote को ठीक कर चुका हूँ और काफ़ी बार आईसी ख़राब हो जाती है, वो भी मैं आपको बताऊंगा, आप उसको समझना, उसके लिए किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। अब मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। मैंने सेल को डाल लिया है, अब हमारा काफ़ी अच्छे से ये वर्क करने लगा है। मैं आपको नज़दीक से दिखा रहा हूँ, आपको दिख रहा होगा जो लाइट है बिल्कुल आप कैमरे में, मोबाइल के कैमरे से देखना आपको अच्छे से दिखाई देगी। ये देखिए, मैं नज़दीक से दिखा रहा हूँ जूम करके। तो ये वाला जो remote है हमारा ठीक हो गया है। अब मैं आपको अगला तरीका बताता हूँ। ये छोटा remote है, आप सेटो बॉक्स का भी लेते हो या फिर किसी भी रेडियो का या फिर ब्लूटूथ स्पीकर का, तो ये भी ख़राब है। ये क्यों ख़राब हो जाते हैं ये मैं आपको बताता हूँ। ये छोटे remote इस वजह से ख़राब होते हैं क्योंकि इनके ऊपर अंदर की तरफ स्मोक वगैरह आपने देखा हो, स्टीम मतलब चिपचिपापन आ जाता है, उस वजह से भी ख़राब हो जाते हैं। तो ये थीनर है, थीनर का यूज़ करना, थीनर नहीं है थोड़ा सा पेट्रोल ले सकते हो, ध्यान से सेफ्टी के साथ इसको यूज़ करना है। इसकी तरफ आग या माचिस की तिल्ली फायर वगैरह मत लेके आना, क्योंकि ये थीनर है, पेट्रोल से भी जल्दी आग को पकड़ता है और काफ़ी जल्दी से उड़ भी जाता है हवा में। तो ये देखिए, ये काफ़ी साफ हो गया है और हम इन बटन को भी साफ करेंगे। इस तरीके से पाँच छः बूंद आपने डालनी है, टूथ ब्रश का यूज़ कर सकते हो। और ये कपड़ा है, कपड़े का यूज़ करके इसको साफ कर लेना अच्छे से, आपका remote वैसे ही वर्क करेगा। कुछ बटन काफ़ी बार नहीं चलते, तो यही एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है। थीनर का यूज़ करके, पेट्रोल का यूज़ करके अच्छे से साफ कर लेना।
ये remote भी हमारा चलने लग जाएगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं काफ़ी बार इसी तरीके की जो ट्रिक्स होती है उनको यूज़ करता हूँ और मैंने अपने घर के आसपास काफ़ी फ्रेंड्स के remote भी ठीक करके दिए हुए हैं। 90 परसेंट remote में सेम आईसी होती है, तो आप इस आईसी को इस वाले remote में डाल सकते हो। सोल्डरिंग आयरन से निकाल लेना, एसएमडी मशीन से, हॉट एयर गन से, छोटी हॉट एयर गन आती है तो उनसे इस आईसी को निकाल के इसमें डाल सकते हो, अदल बदल कर सकते हो। फिर मिलते हैं कुछ अच्छी नई वीडियो में।